हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग एकदम स्वस्थ और मस्त होंगे। स्वागत है आपका मेरे चैनल JMD Family Vlogs में। ये वीडियो जहां मैंने एंड किया वहीं शुरू करती हूँ। ये ड्यूटी जा चुके हैं, बच्चे नहा धो तैयार हो नाश्ता कर स्कूल जा चुके हैं। अब बारी मेरी है, मैं भी नहा धो चुकी हूँ और पूजा भी कर चुकी हूँ। मैं नाश्ता करने जा रही हूँ। नाश्ते में मैं गूंद के लड्डू खाऊंगी, पर उसको अलग तरीके से खाऊंगी। और मुझे मतलब बहुत दिनों से सर्दी जुकाम की शिकायत है, इस वजह से मैंने लड्डू बीच में बंद कर दिए थे खाना, बट अभी खा रही हूँ थोड़ा थोड़ा क्योंकि गर्मी आने लगी है। तो गर्मी में इतना मतलब गूंद के लड्डू में बहुत कुछ होता है और घी भी होता है, तो बहुत गर्म होता है, डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाएगा, तो इसको फटाफट फिनिश कर देते हैं। तो चलिए यहाँ
चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरुआत में मैंने ले लिया है एक सॉस पैन, मतलब फ्राई पैन जो भी कह सकते हैं, ले लिया है एक तरफ, और एक तरफ मैंने दूध गर्म कर लिया है क्योंकि दूध ही लूँगी। और ये गूंद का लड्डू है, इसको मैं फोड़ लेती हूँ क्योंकि इस हलवे जैसा कर लेंगे। अभी मतलब थोड़ा गर्म दिन आ गया है तो ये आराम से फूट जाता है, वरना जानते हैं ये फूटता नहीं था क्योंकि घी जमा रहता था तो बहुत टाइट रहता था, तो ये मतलब ऐसे तोड़ नहीं पाते थे। अभी तो इसको हाथ से तोड़ लेते हैं आराम से। तो मैंने इसको अच्छे से तोड़ के, और इसमें मैंने कुछ नहीं डाला है क्योंकि इसमें ऑलरेडी बहुत सारा घी, बहुत सारा ड्राई फ्रूट और चीनी, मतलब पिसी हुई चीनी डाली थी मैंने, तो बहुत कुछ है। तो मैंने इसको सिर्फ सीधा गर्म किया है और ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, मुझे तो बहुत मज़ा आता है स्पेशली।
लीजिए दोस्तों दूध और गर्मा गर्म गूंद। ये गूंद ना मुझे इस तरह गरम गरम बहुत टेस्टी लगता है। मतलब वैसे भी लड्डू अच्छे लगते हैं, बट ये गरम गरम खाने का जो स्वाद होता है ना, ये मतलब हलवे जैसा हो जाता है और इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट और सब कुछ है, तो बहुत मज़ा आता है। तो मैं इसको पहले आप लोगों को खिला देती हूँ, फिर मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ क्योंकि नाश्ते में यही है। बट फिर कुछ देखती हूँ मैं क्या करती हूँ, वैसे बहुत कुछ है अभी तो, लेकिन चलिए आप लोग खा लीजिए, फिर मैं भी खा लेती हूँ, फिर मिलती हूँ नाश्ता करके आपसे।
नाश्ता करने के बाद सीधे मैं आई हूँ कपड़े धोने, क्योंकि कपड़े भी बहुत ज़रूरी है। और अभी मतलब सुबह सुबह का टाइम जो काम हो जाता है वो हो जाता है, बाद में क्या होता है ना, सारा काम करने के बाद आलकस आने लगता है, थोड़ा मन करता है रेस्ट करने का। तो मैं सुबह सुबह ही कपड़े लेके बैठी हूँ। नाश्ता करने के बाद सबसे पहला काम किया मैंने कपड़े धोने का, तो फटाफट मैं कपड़े धो लेती हूँ। और कपड़े जब भी धोती हूँ मैं सबसे पहले मेरे ही कपड़े धोती हूँ क्योंकि मेरे कपड़े गंदे नहीं होते हैं। बाकी मतलब जिसे अनमोल तो बहुत ज़्यादा गंदे कपड़े करता है, बाकी कोई नहीं करता। तो मैं फटाफट कपड़े धो लेती हूँ क्योंकि कपड़े धोने में मुझे सबसे ज़्यादा टाइम लगता है और सबसे ज़्यादा बोरिंग काम लगता है। तो मैंने कपड़े धो लिए हैं, अब हम चलते हैं किचन में। किचन में आई हूँ और किचन में मैं बनाने जा रही हूँ बहुत टेस्टी सा लाजवाब सा चाउमीन, क्योंकि सुबह मैंने गूंद के लड्डू खाने के बाद कुछ नहीं खाया है तब से, और अभी तक मतलब भूख, मुझे ज़्यादा भूख नहीं लगी थी, बट थोड़ा-थोड़ा मन तो कर रहा था मेरा कुछ चटपटा खाने का। तो मैं आ गई किचन में और बना रही हूँ चाउमीन। और चाउमीन में सबसे पहले मैंने ले लिया सॉसपैन, उसमें डाला है मैंने ने थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा नमक और करीब डेढ़ लीटर पानी। और जब ये पानी उबल जाएगा ना तब इसमें मैं चाउमीन डाल दूँगी। और आप देख रहे हैं पानी अच्छे से उबल गया है और ये चाउमीन है, इसमें मैं दो बार पहले बना चुकी हूँ, आज बना रही हूँ और एक बार और बना सकती हूँ, इतना है इसमें, तो बना लेती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और सर्दियों में सब्जियाँ बहुत सारी होती है तो सब्ज़ी ऐड कर लें तो अच्छा रहता है, हेल्दी भी हो जाता है, सब्ज़ी इसी बहाने खा लेते हैं बच्चे।
और मसाले में भी मैंने बहुत सारी चीज़ मतलब इसमें मसाला नहीं मतलब सब्जियाँ बहुत कुछ नहीं था, लेकिन कुछ तो था। तो मैंने इसमें हरी मटर, प्याज, अदरक, लहसुन, धनिया, टमाटर और प्याज हाँ प्याज तो पहले बता दिया मैंने आपको। और मैंने इसमें ले लिया है पत्ता गोभी। आप चाहें तो इसमें गाजर वगैरह डाल सकते हैं, पर आज था नहीं तो मैंने लिया नहीं। और हमारा चाउमीन उबल गया तो मैं इसको धुल के अच्छे से, कई दो तीन पानी से ठंडे पानी में खूब अच्छे से धुल के और इस छन्नी में ही रख दिया। नीचे टोपिया लगा रखा है एक सॉसपैन, एक्स्ट्रा पानी जो होगा उसमें निकल जाएगा और इसको खिला खिला होने देंगे। और इसमें डाल दिया मैंने तेल। तेल गर्म होने पर मैंने इसमें डाला अदरक, लहसुन, हरी मिर्च। और हाँ, तेल रिफाइंड ऑयल डाला है क्योंकि इसमें कोई टेस्ट ना हो तो अच्छा रहता है। सरसों के तेल का मतलब एक अलग सा टेस्ट आने लगता है, तो इसलिए इसमें रिफाइंड ऑयल से ही बनाती हूँ मैं। ज़्यादातर चीज़ें मैं सब्ज़ी सब्ज़ी वगैरह तो मैं नहीं बनाती हूँ, रिफाइंड में सरसों बनाती हूँ, लेकिन इस तरह की चीज़ें ना तो रिफाइंड में ही अच्छी लगती है, तो मैं इसी में बनाती हूँ। बाकी आप लोग देख लीजिएगा। इसमें लहसुन, प्याज, हरी मिर्च, अदरक डाल के मैंने मटर डाल दिया और इन सबको मैंने दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लिया। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है क्योंकि सब्जियाँ थोड़ी इसमें कच्ची अच्छी लगती है, ज़्यादा नहीं, थोड़ी कच्ची। तो मैंने इसमें फिफ्टी परसेंट ही इसको कुक किया है, ज़्यादा कुक नहीं किया है मैंने। उसके बाद मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया। टमाटर डालने के बाद मैंने इसमें नमक डाल दिया और जब टमाटर थोड़ा गल गया तब मैंने इसमें पत्ता गोभी डाल दी और पत्ता गोभी को खूब अच्छे से चलाया। और पत्ता गोभी क्या है, थोड़ा मतलब टाइट हो गया है अभी, मतलब पहले बहुत सॉफ्ट आते थे, अभी थोड़े थोड़े टाइट आने लगे। तो मैंने पत्ता गोभी को थोड़ा सा ढक के दो मिनट तक अच्छे से कुक कर लिया इसको भी, क्योंकि बच्चों को कोई चीज़ खिलाना बहुत बड़ी बात होती है, खासकर दीपक को। दीपक बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल नहीं खाता। और ये देखिए चाउमीन कितने खिले खिले हो गए थे, मैंने इस तरह रख दिया था टोपी पे, सारा पानी निचुड़ गया था और बहुत अच्छा हो गया था, एकदम खिला खिला चाउमीन हो गया था। देख के ही अच्छा लग रहा है ना आप सबको, यकीन मानिए खाने में भी बहुत अच्छा बना था। इससे पिछली बार मैंने ना चाउमीन बनाई थी तो मैंने उसमें थोड़ा ज़्यादा मिर्च डाल दिया था, दीपक ने खाया नहीं था, तो इस बार मैंने थोड़ा कम मिर्च डाला है। और मैंने इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और विनेगर डाला है, एक ढक्कन भर के विनेगर डाला है। और मतलब जैसे सोया सॉस और चिली सॉस घर में था नहीं, ख़त्म हो गया था। और दीपक ने ही कहा मम्मी मेरा चाउमीन खाने का मन कर रहा है, आप बनाओ पर तीखा मत बनाना। तो बस उस बार मैंने बनाया तो इसने बिल्कुल नहीं खाया था, तो अब मुझे उसको चाउमीन खिलाना था। तो मैंने जो है जो नहीं है वो सब नहीं सोचा, बस जो है उसी में बनाने का सोचा और मैंने फटाफट चाउमीन बना ली और एकदम टेस्टी लाजवाब चाउमीन बन के बिल्कुल ऐसा लगा ही नहीं कि इसमें मैंने चिली सॉस या टमाटो सॉस या कुछ डाला नहीं है, सोया सॉस वगैरह। ऐसे ही ये बहुत अच्छा लगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, देख लीजिएगा, बहुत अच्छा बनेगा। तो ये लीजिए गर्मा गर्म चाउमीन का प्लेट रेडी है, आप लोग भी खा लीजिए और हम लोग भी खा लेते हैं। अच्छा लग रहा है ना? तो लीजिए पहले आप खा लेते हैं फिर हम भी खा लेते हैं। मैंने खाया तो मुझे सच में बहुत मज़ा आया। एक तो गरम गरम था, दूसरे वही इतना मेहनत करके बनाया, इतने सारे कपड़े धोए, उसके बाद चाउमीन बनाया तो भूख भी लग गई थी। तो सच में चाउमीन खा के बहुत ज़्यादा मज़ा आया। पर सबसे ज़्यादा खुशी तब हुई जब दीपक ने कहा मम्मी सच में बहुत अच्छा बना है, तीखा भी नहीं है और बहुत टेस्टी भी बना है।
दीपक जब खा रहा था मैं उसको ध्यान से देख रही थी उसके चेहरे को कि वो रिएक्शन कैसा देगा। तो बहुत अच्छा लगा जब उसने कहा कि अच्छा है, बहुत खुशी हुई सच में।
लीजिए दोस्तों, चाउमीन खा लिया, खूब सारा आराम भी कर लिया। चाउमीन खा के एकदम पेट भर गया और भरने के बाद फिर नींद आ रही थी, बट सोई नहीं हूँ। थोड़ी देर रेस्ट करके शाम हो गई, अभी चाय बनाया है, देख लीजिए मैंने अपने लिए चाय बनाया क्योंकि दोनों बच्चे बाहर खेलने गए हैं तो मैंने सिर्फ अपने लिए चाय बनाई। चाय बनाऊँगी, चाय पी के उसके बाद झाड़ू लगाऊँगी और बर्तन धोऊँगी, हाथ मुँह धोऊँगी और फिर खाना बनाऊँगी। सारे दिन कहाँ निकल जाता है पता नहीं <laughs> चलता। और अभी बर्तन पड़े हैं आंगन में, दिखाती हूँ आप। देखिए बर्तन पड़े हैं आंगन में, कपड़े सारे सूख सूख के इधर उधर गिर भी रहे हैं कुछ कुछ कपड़े। अभी ये भी उठाऊंगी, तय करूंगी इनको और बर्तन भी धोऊंगी। मिलते हैं, करते हैं, सारे दिन लगे रहो। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ये नेक्स्ट डे की मॉर्निंग है। शाम को चाय पी के बर्तन धो के जैसे मैं फ्री हुई तो हमें किसी के घर इनवाइट था तो मैं वहाँ चली गई, सब लोग वहीं चले गए। तो मैंने शाम को कुछ भी कुक नहीं किया कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। और अभी ये ड्यूटी जा चुके हैं और मैं नहा धो चुकी हूँ, झाड़ू पोछा कर चुकी हूँ। मैंने शैम्पू किए हैं, बाल एकदम गीले हैं इसलिए मैंने बालों को थोड़ा खुला रखा है ताकि ये थोड़े से सूख जाएँ। और अभी मैं नाश्ते में बनाने जा रही हूँ आलू के पराठे। तो मैं आप लोगों को नहीं पकाती हूँ, आलू के पराठों को पकाती हूँ। और मैंने आलू धुल के रखे हैं, फटाफट आलू उबाल लेती हूँ और पराठे बनाती हूँ, नाश्ता करती हूँ, फिर देखती हूँ मैं आगे क्या करती हूँ। ओके।
मैंने आलू रख दिया उबलने के लिए और फटाफट लगा लेती हूँ आटा, क्योंकि पराठे में आटा बहुत ज़रूरी है। आटे में मैंने नमक पहले से डाल रखा है, ये अंगूठी निकाल देती हूँ क्योंकि अंगूठियों में आटा चला जाता है। देखिए आटे में ये अंगूठी चली गई तो अच्छा नहीं लगता, तो मैंने निकाल दी है। और हमारे आलू भी बॉइल्ड हो गए हैं, तो मैं आलू को छमकूँगी नहीं, मतलब इसमें तड़का नहीं लगाऊंगी, ऐसे सिंपल ही बनाऊंगी। तो मैंने आलू छील लिया और उसमें हरा मिर्च काट दिया, हरी मिर्च नहीं काटी सॉरी, सिर्फ धनिया, थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा नमक डाला है, क्योंकि दीपक हरी मिर्च वगैरह नहीं खाता। और मैं भी मतलब दांत के नीचे अगर तीखा मिर्च आ जाए ना तो कान में से धुआं निकलने लगता है, तो मैं भी नहीं डालती हूँ। तो मैंने उसमें नहीं डाला। अगर ये होते हैं तो इनको पसंद है तो मुझे डालना पड़ता है, पर ये थे नहीं, ये जा चुके हैं, हम अपने लिए ही बना रहे हैं। और ये खाएंगे तो इसमें से आलू रख दूँगी, तो शाम के इनके लिए पराठा सेक दूँगी मैं। लेकिन सुबह का तो हम लोग ही खाएंगे, सुबह का नाश्ता दोपहर का खाना हमारा इसी से होने वाला है। और इनका तो मैं दाल रोटी सब्ज़ी बना के टिफ़िन दे चुकी हूँ, ये जा चुके हैं। बस मैंने इतना ही बनाया था कि ये ले जाएँ, बाकी हम लोगों का नाश्ता मैं बाद में बना रही हूँ। तो मैं फटाफट पराठे भर के बना लेती हूँ। आलू के पराठे मेरे घर में सबको पसंद है, मुझे, बच्चों को, हस्बैंड को, सबको बहुत अच्छा लगता है। और सर्दियों में आलू के पराठे खाने में मज़ा भी है। आलू का पराठा, मेथी का पराठा, बथुए का पराठा, गोभी का पराठा, यानी हर एक तरह का पराठा अब मतलब मेरे घर में सबको पसंद आता है और मुझे भी पसंद आता है, क्योंकि मैं खुद भी पराठे जैसी हो गई हूँ खा खा के पराठे, बट अच्छा लगता है। और आप लोग भी खाया कीजिए, कुछ नहीं रखा है, खा पी के मौज करो।
और हाँ, अगर आप सबको मेरे ये पराठे पसंद आए ना तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके बताया कीजिए, वीडियो कैसी लगती है वो भी बता दिया कीजिए। पराठों को हल्के हाथों से बेलिएगा, आटा थोड़ा नरम लगाइएगा और दोनों तरफ से इसको अच्छा सा सेक लीजिएगा एकदम करारा करके, तो बहुत टेस्टी लगेंगे। वैसे बच्चों को तो दही के साथ पराठे पसंद आते हैं, पर मुझे चाय या चटनी के साथ पराठा अच्छा लगता है। मुझे मतलब दही के साथ पराठा दोपहर में तो अच्छा लगता है, पर सुबह सुबह नाश्ते में दही के साथ पराठा नहीं मज़ा आता मुझको। सुबह सुबह मुझे चाय चाहिए होती है, तो मैंने तो अपने लिए तो मैं चाय ही बनाऊँगी, पर बच्चों को मैं फटाफट बना भी रही थी और उनको दे रही थी क्योंकि उनको भूख लगा था, तो मैं साथ के साथ उनको नाश्ता दे भी मतलब उनको खाना दे रही थी, नाश्ता जो भी लगा लीजिए उनको दे देती हूँ। तो मैंने दही लिया, दही में थोड़ा सा नमक डाला, थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा पिसी हुई काली मिर्च डाल के इनकी कटोरी लगा दी और इनका मैं पराठा लगा देती हूँ। ये दोनों नाश्ता कर लें और उसके बाद फिर मैं करूँगी क्योंकि इनको भूख लगी है। और जब घर में कुछ इस तरह का बनता है ना तो बच्चों को जल्दी भूख लग जाती है, तो उनको जल्दी जल्दी चाहिए होता है। तो मैंने ये लीजिए फटाफट थाली लगा लीजिए, आप लोग भी आ जाइए, आप लोग भी खा लीजिए। फिर मैं बच्चों को दे आती हूँ, बच्चे भी खा लेंगे। तो बच्चों को दे आई और मैं सारे पराठे बना लिए। अब मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ क्योंकि मैं चाय और आलू का पराठा खाऊंगी, क्योंकि मुझे चाय के साथ ही पराठे पसंद है। चाय हो, चटनी हो और पराठे हो, कुछ ना हो, चाय और पराठा हो तो भी मैं खा लेती हूँ, मुझे कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन दही के साथ सुबह सुबह नाश्ते में नहीं, क्योंकि मुझे चाय चाहिए होता है, तो इसलिए मैं अपना नाश्ता निकाल ली हूँ। और ये लीजिए मेरे साथ आप लोग भी आ जाइए, नाश्ता कर लीजिए, मैं भी नाश्ता कर लेती हूँ, क्योंकि इन सब सारा काम करके ना सच में बहुत जल्दी भूख लग जाती है और बहुत तेज़ी से भूख लग जाती है। अभी बज चुके हैं सुबह के साढ़े दस बज चुके हैं, साढ़े दस पौने ग्यारह हो रहे हैं जब मैं नाश्ता करने बैठी हूँ। और खाना खाते खाते मैं दो बजा देती हूँ, ये रोज़ का काम है। और ये मुझ पर गुस्सा करते हैं कि सुबह तुम जल्दी नाश्ता कर लिया करो, दिन भर काम करते रहो, सुबह नहा के नाश्ता कर लिया करो, काम करते रहो। लेकिन मुझसे होता नहीं, मैं हर रोज़ लेट कर देती हूँ। अभी नाश्ता हो गया मेरा। और ये क्लिप दोपहर की है। दोपहर में मैं फ्री थी सारा काम करके, तो मैं मेहंदी लगाने बैठी, तो मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। कल है महाशिवरात्रि और ये वीडियो महाशिवरात्रि से एक दिन पहले की है। और महाशिवरात्रि वाले दिन मैंने आपको एक अलग वीडियो डाल दी थी, वो मैंने उसी दिन रिकॉर्ड करी है, उसी दिन आप लोगों को दे दी थी। ये वीडियो एक दिन पहले की है, जैसे कल महाशिवरात्रि है, आज मैंने मेहंदी लगाई थी, तो मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड भी कर ली थी और आप लोगों के साथ शेयर भी कर दी है। और मुझे उम्मीद है आप सबको मेरी मेहंदी, ये वीडियो, ये क्लिप पसंद आएगी। अगर आप लोगों को पसंद आ जाए तो प्लीज़ आप सब लोग चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दिया कीजिए। अगर वीडियो में कोई कमी होती है ना तो आप मुझे कमेंट करके बताया कीजिए ताकि मैं उसे सुधार सकूँ और बेहतर करने की कोशिश कर सकूँ। क्योंकि जब तक अगर हमारी आंखों में काजल फैल जाए तो अगर हम शीशे में देखेंगे या कोई बताएगा तभी जान पाएंगे।
तो इसी तरह है, वीडियो में अगर कोई कमी है तो मैं खुद नहीं समझ पाऊँगी, अगर आप लोग बताएँगे तो ही मैं समझ पाऊँगी। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो देखने के बाद अच्छा बुरा जो भी वीडियो में लगे आपको, जो चाहते हैं कि मुझे चेंज कर देना चाहिए, वो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा तो मैं उसे चेंज कर दूँगी। और ये देख लीजिए मेरी एक साइड की मेहंदी पूरी हो गई। जब मैं मेहंदी लगाने बैठी ना तो मुझे मम्मी की याद आई। मम्मी कहती है ना मुझे भर के मेहंदी लगाया करो, मुझे मतलब अरेबिक मेहंदी पसंद होती है, पतली पतली। तो मम्मी को क्या है भरे हाथ की मेहंदी पसंद, पूरा हाथ भर जाना चाहिए। तो आज जब मैं मेहंदी लगाने बैठी तो मुझे मम्मी की याद आई कि मम्मी कहती है भर के मेहंदी लगाओ, तो मैंने अपने ही हाथों में पूरे हाथ भर के मेहंदी लगाई। ऐसा बहुत रेयर होता है कि मैं भर के मेहंदी लगाऊँ, मैं मतलब बेल वगैरह लगाती हूँ, अरेबिक मेहंदी जो होती है वही लगाती हूँ, मैं इस तरह मेहंदी नहीं लगाती हूँ। बट आज मम्मी की याद में उनकी खुशी के लिए मैंने पूरे हाथ को भर के मेहंदी लगाई। आई होप आप सबको मेरी मेहंदी बहुत अच्छी लगेगी। मेहंदी का कलर कैसा आएगा वो आपको कल पता चलेगा, यानी शिवरात्रि वाली वीडियो में आप लोग देख चुके हैं। कलर तो मतलब मैं तुरंत नहीं दिखा पाई क्योंकि यहीं पर मैं वीडियो को कर दूंगी एंड मेहंदी लगाते ही, लेकिन कलर आप देख चुके हैं, महाशिवरात्रि वाली वीडियो में देख चुके हैं। आई होप आप सबको पसंद आया होगा। तो देख लीजिए मैंने मेहंदी पूरी कर ली और मेहंदी में लिखा मैंने इनका नाम और मेरी मेहंदी डन हो गई इस साइड की। अब मैं बैक साइड में भी थोड़ा सा लगा लेती हूँ, क्योंकि कहते हैं जब तक बैक साइड में मेहंदी ना लगे तो फ्रंट पूरा नहीं होता, तो मतलब उसको लगाना चाहिए, ज़रूर लगाना चाहिए, चाहे थोड़ा ही सही। तो मैंने कुछ नहीं लगाया, बस एक चैन सी खींच दी है और ज़्यादा मेहंदी नहीं लगाई, क्योंकि जब मैं मेहंदी लगा रही थी तो कोई मेरे घर आ गया था और मतलब वो काफ़ी टाइम के लिए आए, तो मुझे लगा कि मतलब अभी छोड़ दूँगी तो ये रह जाएगा, इसलिए मैंने इसको क्या किया, उनसे बातें करती रही और मैंने इसको फटाफट डन कर लिया। और ये देख लीजिए कितनी सुंदर मेहंदी, चैन सब कुछ लग के रेडी हो गया है। अच्छी है ना? तो प्लीज़ आप लोग बताइएगा ज़रूर कैसी लगी। चलिए फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग में, और तब तक आप सब लोग मेरा वेट कीजिए और इस वीडियो को लाइक और कमेंट कर दीजिए। बाय।